Hi friends, welcome to Archhiisworld. आप सभी का स्वागत है आपके अपने कुकिंग चैनल Archhiisworld में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत ही मज़े में होंगे। फ्रेंड्स, आज आप देख सकते हैं आज की हमारी रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट। आज हम बनाने वाले हैं पालक की कड़ी पकौड़ा। नॉर्मली इंडिया में हर किसी को ये रेसिपी बहुत पसंद आती है। कड़ी चावल नॉर्मली सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, तो हम ज़्यादा देर नहीं करेंगे और इस रेसिपी को कर लेते हैं स्टार्ट। पालक की कड़ी बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें चाहिए पालक। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो पालक लिया है। अच्छे से वॉश करने के बाद इसको आपने बारीक कट नहीं करना, थोड़ा सा मोटा कट करना है, ताकि जब भी हम इसको बेसन के अंदर गूंदें तो हमें ये इसका हरा कलर नज़र आए और पता चले कि हाँ ये पालक के पकौड़े हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले हम डालेंगे हींग एक छोटा चम्मच फ्लेवर के लिए। इसके बाद हमने इसके अंदर 200 ग्राम बेसन का यूज़ किया है। 500 ग्राम हमने पालक के पत्ते लिए हैं तो उसके अंदर 200 ग्राम बेसन का यूज़ करना है। पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना क्योंकि पालक के अंदर अपना ही खुद का पानी होता है, जिससे इसका ये घोल जो है बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा हमारी पकौड़ियाँ बनाने के लिए। तो इसके अंदर मैंने देख सकते हैं आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमने क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखी है ताकि इसके अंदर अच्छा सा कलर आ सके। और इसको अच्छे से अब हमें हाथों से गूंद लेना है। पहले पालक क्या होगा कि थोड़ा सा आपको टाइट सा लगेगा, लेकिन जब आप इसको गूंदेंगे तो थोड़ी देर में ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा और बेसन जो है पालक के साथ मिक्स होने के बाद बहुत ही अच्छा लुक वाइज इसका घोल तैयार हो जाएगा। दूसरी तरफ हमने कढ़ाई को रख दिया गर्म होने के लिए और सरसों के तेल में हम कढ़ी बनाने वाले हैं। तो एक ही बार में हमने सारे ऑयल को डाल दिया है इसके अंदर गर्म होने के लिए। तकरीबन 200 ग्राम के आसपास ऑयल मैंने यूज़ किया है इसके अंदर, जिसके अंदर हम पकौड़े भी बनाएंगे और उसके बाद उसी के अंदर हम कढ़ी बनाएंगे। तो ये हमारा बैटर तैयार हो चुका है, देख सकते हैं आप। इसके अंदर हमने एक बूंद भी पानी का यूज़ नहीं किया है। दूसरी तरफ हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, तो ऑयल के अंदर हम छोटी-छोटी सी इसकी पकौड़ियाँ बनाएंगे। सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी ये कढ़ी की रेसिपी, देखते जाइए आप और इस तरीके से एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो अपना फीडबैक हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। तो इस तरीके से आपने पकौड़ियाँ इसकी बना लेनी है। इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। आप स्टार्टर के रूप में भी इस पकौड़ियों को यूज़ कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो थोड़ी सी पकौड़ियाँ जो है हम वैसे ही खाने के लिए रखेंगे और बाकी पकौड़ियों की हम बनाएंगे कढ़ी। तो यहाँ पर जितना भी ऑयल के अंदर आपकी पकौड़ियाँ आ सकती हैं उतनी आप डाल देंगे और इसको आपने गोल्डन ब्राउन कलर का करना है फ्राई। मीडियम से लेकर हाई फ्लेम के ऊपर ही हम इसको भूनने वाले हैं, फ्राई करने वाले हैं। तो ये देखिए अच्छे से दोनों तरफ दोनों तरफ से इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक हम इसको फ्राई करेंगे और उसके बाद इसको निकाल लेंगे।
और बाकी की पकौड़ियाँ भी इसी तरीके से हमें फ्राई करके निकाल लेनी है। कड़ी बनाने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है, आप ज़रूर एक बार इस तरीके से ट्राई करके देखिए, यकीनन आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है और कड़ी का स्वाद भी आपको डिफरेंट लगेगा। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर देख सकते हैं पकौड़ियाँ बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। तो मैंने इसको एक बाउल के अंदर निकाल लिया है और बाकी की पकौड़ियों को मैंने डाल दिया है इसी के अंदर दोबारा से फ्राई होने के लिए। तो जब तक हमारी पकौड़ियाँ फ्राई हो रही हैं तब तक आप कर लें एक छोटा सा काम कि अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अपना प्यार और सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखें। बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो को बनाने में और आप तक पहुंचाने में, तो प्लीज़ उसे अप्रिशिएट करें और अपना सपोर्ट और प्यार हमारे साथ बनाए रखें। तो ये देख सकते हैं पकौड़ियाँ जो है वो मैंने निकाल लिया है बाउल के अंदर और ये हमारा बर्तन हो चुका है खाली। तो इसी के अंदर अब हम कड़ी बनाने का जो घोल तैयार करेंगे वो बता देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने चार चम्मच लिया है बेसन का, ये देखिए, और बेसन के अंदर ही हम तकरीबन डेढ़ सौ ग्राम दही का यूज़ करने वाले हैं। तो ये देखिए मैंने इसके अंदर दही को डाल दिया है और मसाले हम इसी के अंदर ऐड करने वाले हैं। तो लाल मिर्च पाउडर मैंने डाला है आधा चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक छोटा चम्मच मैंने डाला है इसके अंदर हींग का, जो कि बहुत अच्छा सा फ्लेवर देगा इसको। और इन सभी मसालों के साथ सबसे पहले हमें इस घोल को अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद इसको पानी के साथ मिक्स करेंगे। पहले इस घोल को आपने अच्छे से मिक्स करना है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। इस तरीके से बनाने से आपकी कड़ी का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए हमने ये घोल को तैयार कर लिया है। अब इसके अंदर मैंने ढाई गिलास पानी को ऐड किया है और पानी को ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये हमारी कड़ी बनाने के लिए घोल तैयार हो चुका है, जिसकी कि हम कड़ी बनाएंगे। तो अब हम इसको रख देते हैं और दूसरी तरफ जैसे ही हमारी गैस खाली होगी, मतलब पकौड़ियाँ सारी बन के निकल जाएंगी, तो उसी के अंदर हम तड़के की तैयारी करेंगे, तड़का लगाएंगे। तो तड़का हम जिन चीज़ों के साथ लगाने वाले हैं वो सबसे पहले देख लीजिए। तो ये देख सकते हैं जो हमारे पास ऑयल बच गया था उसके अंदर मैंने एक छोटा चम्मच जीरा डाला है, एक छोटा चम्मच डाला है मैंने मेथी दाना। अच्छे से ये तड़क जाए, भून जाए, उसके बाद हमें इसके अंदर दो प्याज, चार हरी मिर्चें कट करके डाल देनी है, बारीक कट करके डालनी है। और इसी के अंदर मैं चार से पाँच लहसुन की कलियां ली हैं जो कट करके डाली हैं। तो इसको हमें अच्छे से भूनना है, इसको ब्राउन कलर का भूनना है। गैस की फ्लेम हमने मीडियम रखी हुई है। इसको अच्छे से भून लेंगे और भूनने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे एक टमाटर बारीक कटा हुआ। जी हाँ, टमाटर से इसका कलर बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ज़रूर ट्राई करें आप इस तरीके से। तो टमाटर को हम डेढ़ से दो मिनट तक भुनने देंगे। गैस की फ्लेम हमने मीडियम रखी हुई है। तो जैसे ये भुन जाता है, देख सकते हैं इसका कलर।
तो हमने चार से पाँच लहसुन की कलियाँ कट करके डाली थी और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ जो है वो हमने कूट लेना है उसको इमाम दस्ते में और वो डाल देना है, जो कि बहुत एक अलग सा फ्लेवर देने वाला है इसको। और इसके बाद हमने इसके अंदर जो हमने कड़ी का घोल तैयार किया है वो ऐड कर देना है। इसको चलाना है, गैस की फ्लेम को मीडियम से स्लो के बीच में कर देंगे और इसको पकाएंगे। तो पंद्रह मिनट का समय लगेगा इस कड़ी को बनने में। और नॉर्मली जो क्या है कि लोग पंजाबी कड़ी को पसंद करते हैं, गुजराती कड़ी को पसंद करते हैं, सभी जगह का अपना अपना स्वाद है। एक बार आप इस तरीके से बना के देखिए, आपको डेफिनेटली ये रेसिपी भी बहुत पसंद आएगी। ये रेसिपी मैं मेरे घर में बचपन से खाती आई हूँ, मेरी मम्मी बनाती हैं और हमें ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद है। इस तरीके से कड़ी को खाना और बनाना, तो हर जगह का जिस तरीके से अपना स्वाद होता है, आप इस तरीके से एक बार इस कड़ी को बना के देखिए, आपको बहुत ज़्यादा ही पसंद आएगी। तो कड़ी हमारी बनती है जब तक धीमी आंच पे, तब तक के लिए आपको चैनल को कर लेना है Subscribe, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और आपका प्यार और सपोर्ट। तो ये देख सकते हैं कड़ी के अंदर उबाल आना स्टार्ट हो चुका है। गैस की फ्लेम हमने स्लो से मीडियम के बीच में रखी हुई है। तो जैसे इसके अंदर उबाल आना स्टार्ट होगा तो जो हमने पकौड़ियाँ बना के रखी थी वो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। लेकिन इसको एक बार उबाल आ जाना चाहिए अच्छी तरीके से, उसके बाद इसके अंदर पकौड़ियों को ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम जो है बिल्कुल स्लो कर देंगे। अभी तक हमने मीडियम से स्लो के बीच में रखी हुई थी, जब हम इसके अंदर पकौड़ियों को डाल देंगे तो बिल्कुल स्लो पे कर देंगे। हमने इसके अंदर कोई भी बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडे का यूज़ नहीं किया, लेकिन पकौड़ियाँ बहुत सॉफ्ट बनेंगी, कड़ी बहुत स्वादिष्ट बनेगी और बहुत ज़्यादा मज़े की ये रेसिपी बनती है। तो ज़रूर से देख लीजिए आप इसका तरीका बनाने का और एक बार ज़रूर बना के देखिएगा पालक वाली कड़ी। और हम इसको राइस के साथ, जीरा राइस के साथ खाने वाले हैं। तो ये देख सकते हैं इसका लुक, टेक्सचर। पाँच मिनट का वक्त और लगेगा और हमारी कड़ी जो है वो बनके तैयार हो जाएगी। तो इसको ज़्यादा समय नहीं लगता बनने में भी, बस पकौड़ियाँ बनानी होती है, तड़का लगाना होता है, उसके बाद पंद्रह मिनट का वक्त और लगेगा। तो हमारी कड़ी वहाँ पर रेडी हो चुकी है। यहाँ पर हम दूसरी तरफ तड़का लगा लेते हैं। तो पैन के अंदर मैंने एक छोटा चम्मच लिया है सरसों का दाना, चार से पाँच लिए मैंने हरी मिर्चें और कड़ी पत्ता। इसको अच्छी तरीके से भुन जाने के बाद आधा चम्मच हमने इसके अंदर डाला है कश्मीरी लाल मिर्च। इसको अच्छे से मिक्स करते हैं, तड़क जाए, उसके बाद हमें कड़ी के ऊपर से ये तड़का लगाना है। तो ये देखिए, ये तड़का मैंने कड़ी के ऊपर से लगा दिया इसको और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और इसके बाद ये हमारा कड़ी का है फाइनल लुक। ये देखिए, तो बहुत ज़्यादा मज़े की ये रेसिपी बनती है। और देख सकते हैं कड़ी का बिल्कुल लुक ही चेंज हो गया, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है खाने में। ये ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। तो ये देखिए कड़ी हमारी बनके बिल्कुल तैयार है और दही आप जो इसके अंदर यूज़ करने वाले हैं वो खट्टी होनी चाहिए ताकि इसका स्वाद जो है वो खट्टा आए और स्वादिष्ट बने। अगर दही का यूज़ नहीं कर रहे हैं आप तो आप दही का पानी या तोड़ उसका यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दही के साथ अलग ही इसका स्वाद आता है, एक कुछ क्रीमी सा टेक्सचर आता है इस कड़ी का, जो कि बहुत मज़े का लगता है खाने में। तो हमारी रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। मैंने आपकी प्लेट को भी कर दिया है तैयार। जल्दी आ जाए और टेस्ट करके बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी है खाने में। और जब तक आप इसको खा के टेस्ट करके बताते हैं ना, तब तक मैं एक नई रेसिपी की तैयारी कर लेती हूँ। मिलती हूँ बहुत जल्द आप लोगों के साथ एक नई और प्यारी सी रेसिपी के साथ। तब तक आज का डिनर मेरे साथ कड़ी और चावल, पालक वाली कड़ी और चावल। तो टेस्ट करें और बताएं अपना फीडबैक। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।